इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Tear Bust Liquidgel एक आंख का लुब्रिकेंट या कृत्रिम आंसू है जिसका उपयोग सूखी आंखों से राहत के लिए किया जाता है। ऐसा इसलिए हो सकता है क्योंकि आंख की चिकनाई बनाए रखने के लिए पर्याप्त आंसू नहीं बनते हैं। ये आंखों की उचित चिकनाई बनाए रखते हुए सूखी आंखों में दिखाई देने वाली जलन और जलन को शांत करने में मदद करता है। Tear Bust Liquidgel आमतौर पर ज़रूरत पड़ने पर ली जाती है। अपने चिकित्सक द्वारा सलाह के अनुसार बूंदों की संख्या का प्रयोग करें। कमज़ोर पड़ने से बचने के लिए उसी आंख में कोई अन्य दवा देने से पहले कम से कम पाँच दस मिनट तक प्रतीक्षा करें। अगर बोतल खोलने से पहले सील टूट गई हो तो बोतल का इस्तेमाल न करें। हमेशा अपने हाथ धोएं और ड्रॉपर के सिरे को न छुएं। यह आपकी आंख को संक्रमित कर सकता है। इस दवा को लंबे समय तक उपयोग की आवश्यकता हो सकती है और जब तक आपको इसकी आवश्यकता हो तब तक इसे सुरक्षित रूप से लिया जा सकता है। इस दवा का उपयोग करने के सबसे आम दुष्प्रभाव धुंधली या बदली हुई दृष्टि, लालिमा या जलन और कभी-कभी आंखों में दर्द होता है। अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आप इन लक्षणों का अनुभव करते हैं, लेकिन वे आमतौर पर अस्थायी होते हैं। जब तक आप सुनिश्चित न हों कि आप इसे सुरक्षित रूप से कर सकते हैं, तब तक ड्राइव न करें, मशीनरी का उपयोग न करें या कोई भी गतिविधि न करें जिसके लिए स्पष्ट दृष्टि की आवश्यकता हो। अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि आपकी स्थिति में सुधार नहीं होता है या यदि दुष्प्रभाव आपको परेशान करते हैं। यह दवा आपके द्वारा उपयोग की जाने वाली अन्य दवाओं से प्रभावित या प्रभावित होने की संभावना नहीं है, लेकिन अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको कभी ग्लूकोमा हुआ है। सॉफ्ट कॉन्टैक्ट लेंस पहनते समय इसका इस्तेमाल न करें और अगर इसका इस्तेमाल करते समय आपको आंखों में संक्रमण हो जाए तो अपने डॉक्टर से बात करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।